सूरज सा तेज नहीं मुझमें, दीपक सा जलता देखोगे। सूरज सा तेज नहीं मुझमें, दीपक सा जलता देखोगे। अपनी हद रोशन करने से तुम मुझको कब तक रोकोगे। दर्शकों नमस्कार, बहुत बहुत स्वागत है आपका। आप देख रहे हैं अपना पसंदीदा मॉर्निंग लाइव शो कार्यक्रम Bihar-Bihan। आपके साथ मैं हूं प्रतिभा। जी हाँ, अगर कोई शख्स, कोई इंसान अपनी कैपेबिलिटीज़ यानी कि अपनी क्षमताओं का आकलन कर ले, अगर वो जान जाए कि उसमें क्या क्षमताएं हैं, तो निश्चित तौर पर अपनी क्षमताओं का विस्तार करके और अपनी क्षमताओं को अपनी ताकत बनाकर वो निश्चित तौर पर अपने मुकाम तक पहुँच सकता है। जी हाँ, निश्चित तौर पर अपने मुकाम तक पहुंच सकता है, क्योंकि ऐसा होता है ना कि हर इंसान में, हर शख्स में कुछ ना कुछ ऐसा गुण होता है, कुछ ना कुछ ऐसी क्वालिटीज़ होती है, कुछ ना कुछ ऐसी क्षमताएं होती हैं जो हर किसी शख्स में अलग-अलग होती हैं। ज़रूरत होती है बस हमें उन क्षमताओं का आकलन करने की, ज़रूरत होती है बस हमें उन कैपेबिलिटीज़ को रिकग्नाइज़ करने की, पहचानने की, ताकि उन्हें हम इतना पॉलिश करें और उसे अपनी स्ट्रेंथ बनाएं, उसे अपनी ताकत बनाएं और अपने जीवन में अपने मुकाम तक पहुंचने के लिए उन क्षमताओं का हम उपयोग करें। दर्शकों, जैसा कि आप जानते हैं कि हर रोज़ कार्यक्रम Bihar-Bihan में हम आपको रूबरू कराते हैं दिन के सुविचार से, क्योंकि ऐसा मुझे लगता है आप लोगों के लिए, आप दर्शकों के लिए, मेरे प्यारे दोस्तों के लिए जीवन में जो उनकी क्षमताएं हैं, जो उनकी कैपेबिलिटीज़ हैं, उनको और ज़्यादा बल मिलता है जब आपके अंदर पॉजिटिव थॉट्स का संचार होता है, यानी कि सकारात्मक बातों का संचार होता है। इसीलिए हर रोज़ कार्यक्रम Bihar-Bihan में हम आपको रूबरू कराते हैं आज के दिन के सुविचार से, यानी कि थॉट ऑफ द डे से। तो चलिए नज़र डालते हैं क्या है आज का thought of the day.
प्रति जरूरत से अधिक यकीन करना मूर्खता है। यह याद दिलाना ठीक होगा कि सबसे मजबूत कमजोर हो सकता है और सबसे बुद्धिमान गलती कर सकता है। जो फूलों को देखकर विचलित होते हैं उन्हें कांटे भी बड़ी जल्दी लगते हैं।
Dr Raman Kumar Trivedi, आप निदेशक हैं छात्र कल्याण बिहार पशु विज्ञान विश्वविद्यालय के। तो चलिए हमारे आज के विशेष मेहमान का तहे दिल से स्वागत करते हैं। आपका सर बहुत बहुत स्वागत है हमारे कार्यक्रम Bihar-Bihan में।
नमस्कार नमस्कार।
सबसे पहला सवाल आपसे जो मैं लेना चाहूँगी सर, यूँ तो बहुत सारी ऐसी बातें हैं और एनवायरनमेंट को लेकर, पर्यावरण को लेकर बहुत सारी ऐसी अवेयरनेस है जो आपसे बातचीत के माध्यम से हम दर्शकों तक भी पहुंचाने की कोशिश करेंगे, लेकिन सबसे पहले आपके विषय में जानना चाहेंगे। दर्शकों को बताना चाहूँगी कि हमारे जो आज के विशेष मेहमान हैं, आप मुजफ्फरपुर ज़िले से ताल्लुक़ रखते हैं और मुजफ्फरपुर में आपसे जानना चाहूँगी जैसे कि आपकी शुरुआती शिक्षा दीक्षा आ, सर आपकी कहाँ से हुई, मुजफ्फरपुर से हुई, और आगे जो आपने विषय चुना, जो वो विषय आपने संयोगवश चुना, फिशरीज़ जो आपका विषय रहा है, तो ऐसा आ, मतलब ब्रांचेस तो बहुत सारे होते हैं साइंस में, विज्ञान के कई सारे ऐसे ब्रांचेस होते हैं, लेकिन फिशरी एंड एनिमल साइंसेस को चुनना, इसके पीछे क्या कुछ मुख्य वजह रही, आपसे जानना चाहूँगी।
धन्यवाद फिर से आपको, क्योंकि मुझे आपने इस कार्यक्रम में मौका दिया। <clears throat> मेरी प्रारंभिक शिक्षा क्योंकि मेरे पिताजी कृषि शिक्षा से जुड़े रहे, इसलिए मैं मेरी प्रारंभिक शिक्षा पूसा जो कृषि विश्वविद्यालय है और वहाँ पर के एक सरकारी विद्यालय से हुई। उसके बाद मैं रांची विश्वविद्यालय से इंटरमीडिएट किया। फिर <clears throat> क्योंकि मैं मैं बोल सकता हूँ मेरा बचपन जो है ग्राम्य परिवेश में रहा और और उसके कारण से कृषि स्वाभाविक तौर पर कृषि से थोड़ा तो जुड़ाव रहा ही, और मेरे पिताजी भी कृषि शिक्षा से जुड़े रहे और कृषि और किसान उसके आसपास ही थोड़ा बचपन रहा, तो स्वाभाविक झुकाव भी था। और फिर बाद में जब मैं अपने कैरियर में आगे क्या करूँ इसका प्लानिंग कर रहा, तो मुझे भी लगा कि कृषि को बहुत ज़रूरत है ऐसे लोगों को जाने के लिए जो कृषि से जुड़े रहे, ग्राम्य क्षेत्र से लगाव रहा है। तो उसी कारण से मैं जब भारतीय कृषि अनुसंधान परिषद का जो अखिल भारतीय सिलेक्शन होता है उस क्राइटेरिया में मुझे मुझ, मेरा जो सिलेक्शन हुआ वो university of agriculture science Bangalore, तो वहाँ पे भारतवर्ष का प्रथम मत्स्य महाविद्यालय उसके अंदर में था और उसमें मेरा नामांकन हो रहा था। तो स्वाभाविक है, एक नया क्षेत्र था, तो परिवार में सभी मेरे बंधु बांधव में सभी में लगा कि ये क्या पढ़ाई करेंगे, एक क्षेत्र कैसा है। लेकिन उसी में कुछ हमारे मित्र थे और हमारे पिताजी के जानकार थे, तो उन्होंने कहा नहीं, एक ये बहुत प्रीमियर इंस्टीट्यूट है, भारतवर्ष का ही नहीं पूरे विश्व का उस वक्त रहा। जैसा कि मैंने कहा है, भारतवर्ष का प्रथम मत्स्य महाविद्यालय था और university of agriculture science Bangalore भी अपने उसका अपना स्थान रहा। तो फिर मैंने डिसाइड किया कि चलिए एक नए दिशा की ओर कदम बढ़ाया जाए, और उसी में मैं वहाँ पर मेरा एडमिशन हुआ, दाखिला हो गया और फिर एक सफ़र नया वहाँ से शुरू हो गया। और वहीं पर मैंने अपनी प्रारंभिक बोलते हैं हम लोग जो बैचलर ऑफ फिशरी साइंस उसको, और चार साल का कोर्स था, और फिर दो वर्ष मास्टर इन फिशरी साइंस वो वहीं पर मैंने किया। और उस पढ़ाई के वक्त मुझे लगा कृषि जो हम आम जनमानस में जो धारणा है कृषि की कि जो अनाज उपजाना, दाल ऐसे है, लेकिन कृषि केवल वही नहीं है। गाँव में गाय भी है कृषक के साथ, बकरी पालन भी है, मुर्गी पालन भी है, और मत्स्य की जो है मत्स्य पालन उतना इम्पोर्टेंस नहीं रहा पहले के समय में। लेकिन उसको पहले केवल एक बोल सकते हैं कि मछुआरों के साथ जोड़ के ही देखा गया। लेकिन बाद में लगा मुझे भी पढ़ाई के वक्त कि नहीं, मत्स्य पालन एक ऐसा क्षेत्र है जिसमें ग्राम में पूरे किसानों की दिशा को बदल सकता है, उनके आर्थिक स्थिति को बदल सकता है।
और अगर उसको वैज्ञानिक तरीके से किया जाए।
जी।
और उसी कारण से मैंने, मेरा जब ये पढ़ाई छः वर्ष हुआ तो मुझे भी बहुत उसमें अपना अपनापन जैसा हुआ कि नहीं, इस ये एक बहुत अच्छा क्षेत्र है और इसमें कुछ करने की ज़रूरत
ज़रूरत है, बिल्कुल। बहुत ही आपने बहुत अच्छी दिलचस्प बात बताई। फिशरी साइंसेज जो आपने ब्रांच चुना, सर आपसे जानना चाहूँगी, तो अध्ययन से लेकर अध्यापन तक का जो आपका सफ़र रहा, आपने पहले बतौर एक स्टूडेंट आपने उसकी प्रॉपर एक पढ़ाई की, उसके बाद आप खुद भी टीचिंग लाइन में आ गए, आप अध्यापन के क्षेत्र से जुड़े। तीस वर्षों का लगभग आपका एक जो लंबा सफ़र रहा है अध्यापन को लेकर, आपसे जानना चाहूँगी कि बहुत सारे ऐसे महत्वपूर्ण शोध हैं इस दौरान आपने किए हैं, किन शोधों का प्रमुखता से आप जिक्र करना चाहेंगे यहाँ दर्शकों के सामने?
है। अच्छा आपने प्रश्न किया। एक्चुअली जब आप मत्स्यकी को आप देखते हैं तो क्योंकि ये जल में रहने वाला जीव है तो जल में होने वाले जो भी बदलाव होंगे उसका प्रभाव मत्स्यकी पर और मछली पालन पर पड़ता है। या जो नेचुरल इकोसिस्टम है जहाँ पर मछलियाँ रहती हैं उस पर भी प्रभाव पड़ता है, चाहे समुद्र हो, चाहे नदियाँ हो, तालाब हो, इसके ऊपर। तो मेरा जो क्षेत्र रहा, मेरा जो स्पेशलाइजेशन, ये जो बोल सकते हैं पर्यावरण, जलीय पर्यावरण का क्षेत्र रहा। और उस कारण से मुझे लगा कि ये जो क्षेत्र है, क्योंकि आपको मछली का उत्पादन भी बढ़ाना है, मछली को बचा के भी रखना है, उसके साथ साथ जो जीव है उसको भी बचाना है, तो ये पर्यावरण एक ऐसा विषय मेरी जब पढ़ाई हुई पूरे विश्व में एक नया रूप में समझा जाने लगा। तो मैंने अपना जो बोल सकते हैं जो रिसर्च, शोध का जो मेरा रहा, तो उस पर ज़्यादा फोकस रहा।
जी।
और उस कारण से मेरे जो मेरे टीचिंग के समय में भी जब मैं आया और उस वक्त मेरा, क्योंकि मैं बंगाल में बहुत वर्षों तक वहाँ पढ़ा, शिक्षण जो कार्य कार्य किया, तो वहाँ पर मैं जो कोस्टल एरियाज है, विशेषकर सुंदरबन, और वहाँ पर जो जलवायु परिवर्तन और उसका जो प्रभाव पड़ रहा है वो एक सबको मालूम है कि जो कोस्टल एरिया, जो तटीय क्षेत्र है, पूरे विश्व में जलवायु परिवर्तन का सबसे ज़्यादा प्रभाव वहाँ पड़ रहा है।
जी। बिल्कुल।
और उसके कारण चाहे साइक्लोन हो, सुपर साइक्लोन हो, या आप जो ग्लोबल वार्मिंग हो रहा है उसके कारण से जो समुद्र में जो एसिडिफिकेशन हो रहा है और उसके कारण जो जल के जो बोल सकते हैं जीवों पर प्रभाव पड़ रहा है उसके कारण, और उसके बाद जो आप साइक्लोन, सुपर साइक्लोन के कारण जो फ्लडिंग हो रहा है, जो कोस्टल एरियाज में, तटीय क्षेत्र में रहने वाले मनुष्य पर भी, वहाँ पर जो मत्स्य पालन होता है उस पर भी, उस पर बहुत प्रभाव पड़ रहा है।
जी।
तो उसको कैसे वहाँ के जो मनुष्य रह रहे हैं, वहाँ पर जो मत्स्य पालन से जुड़े हैं, जिनकी जीविका ही वही है कोस्टल एरियाज में, उनको कैसे उस सिस्टम को हम लोग ऐसा बना सकें कि जो जलवायु परिवर्तन का जो एडवर्स इम्पैक्ट है उसको कम किया जा सके। तो ये मेरा एक क्षेत्र रहा। उसके अलावे जो अंतर्देशीय जल हैं, जैसे लेक्स हैं, रिवर्स हैं, पॉन्ड्स हैं, उसमें भी जो मछलियां हैं या जलजीव हैं उसके ऊपर जो प्रदूषण का प्रभाव पड़ रहा है, ये सब जग जाहिर है, कोई नई बात नहीं है, अब सबको मालूम है। तो इसको कैसे हम लोग शोध के माध्यम से हम लोगों ने उसका क्या इफेक्ट हो सकता है, कैसे उस पर बचाने का कार्य किया जा सकता है, उस पर हमने विशेषकर कार्य किया।
जी। अच्छा सर, आपसे ये जानना चाहूँगी, आप एनवायरनमेंट को लेकर बहुत सारे ऐसे विषय हैं जो मुझे अभी मेरे मन मस्तिष्क में चल रहे हैं, जिनसे बहुत जिज्ञासा है आपसे जानने की कि आखिर हम कैसे इन आने भविष्य में आने वाली परेशानियों से हम बच सकते हैं, अपने एक इंडिविजुअल के तौर पर हमारा क्या कंट्रीब्यूशन रह सकता है एनवायरनमेंट को प्रोटेक्ट करने के लिए। इसी क्रम में सबसे पहले आपसे मैं ये जानना चाहूँगी कि अगर एक सीधे तौर पर आप हमारे दर्शकों को अगर समझाना चाहें कि अगर वाटर पोल्यूशन बढ़ता है तो जलीय जीवों पर, एक्वेटिक एनिमल्स पे इसका किस तरीके से प्रभाव पड़ता है और हमें क्या नहीं करना चाहिए ताकि उनकी भी उनका भी जो जीवन है वो सुरक्षित रहे और एक इकोसिस्टम यानी बैलेंस की हम जो बात करते हैं वो बरकरार रहे। क्या कहना चाहेंगे?
ये बहुत अच्छा आपने पूछा। तो ये जो जैसा मैंने कहा, ये प्रदूषण का प्रभाव ज़्यादातर जलीय जीवों पर पड़ रहा है, जल के भी क्वालिटी पर पड़ रहा है, जो हम पेयजल ले रहे हैं उस पर भी पड़ रहा है, और ये विश्व में सबसे ज़्यादा कंसर्न अभी माना जा रहा है। तो अभी जो मनुष्य हम लोग सब हैं और हम लोग सब अपने अपने कार्य में और थोड़ा ऐसी जीवन शैली हो रही है कि उसके कारण भी जीवन शैली बदलने के कारण पूरे विश्व में इसका प्रभाव ज़्यादा बढ़ता जा रहा है। तो ये मैं जो बोलना चाह रहा हूँ, जो हम लोगों ने स्टडी किया या और जो वैज्ञानिक कर रहे हैं, उस पर देखा जा रहा है कि जलीय जीवों की जो डाइवर्सिटी है उस पर उसका एडवर्स इम्पैक्ट हो रहा है। उसके बाद जल का जैसे कहा कि क्वालिटी जो पेय पहले जो जल क्वालिटी अच्छा रहता था जिस पे इसको आप अपने यूज़ में ला सकते थे, उस पर भी एडवर्स पे। तो हम हम क्या कर सकते हैं? तो मैं तो मेरा जो अनुभव है और कार्य के साथ कि यही मुझे लगा कि हम सब जो जल का उपयोग करते हैं उस उपयोग को कम करें, उसके जो जो नष्ट कर रहे हैं जल को उसको कम करें। उसके अलावे जब हम जाते हैं समुद्र के किनारे, हम जब जाते हैं नदी के किनारे, चाहे एज ए टूरिस्ट या एज ए यूजर, तो हम लोग उस पर वहाँ पर कोई प्रदूषण ना करें।
अभी जैसे गंगा को आप लीजिए, सभी नदियों को ले लीजिए, उनका जो प्रदूषण का स्तर सब लोग जानते हैं बढ़ रहा है।
जी। बिल्कुल।
तो हम लोग सबको ये कोशिश करना है कि हम अपने जो आचार विचार है, हमारा जो व्यवहार है, वो ऐसा होना चाहिए कि जो कि एनवायरमेंटल फ्रेंडली हो, उसको प्रोटेक्ट करने वाला हो। अभी विश्व, पूरे विश्व में जो रिसर्च हुआ है, अनुसंधान, उसमें यही आया है, केवल वैज्ञानिक तरीके से प्रदूषण को कम नहीं किया जा सकता है, पूरा सिद्ध हो चुका है। केवल केवल एक ही तरीका है, वो है अपना व्यवहार बदलना।
बिल्कुल।
हमारा जो बिहेवियर है, हम लोग बोलते हैं हमारे साइंटिफिक टर्म में एनवायरमेंटल बिहेवियर, हमारा जो एनवायरमेंटल बिहेवियर, क्या आप प्लास्टिक कितना यूज कर रहे हैं, आप दूसरे जो घर के जो कचरे हैं कहाँ फेंक रहे हैं, आप जब जाते हैं समुद्र किनारे कितना कचरा फेंक रहे हैं, आप कैसे अपने जीवन शैली में क्या बदलाव लाएं, कितना आप नेचर के करीब रह रहे हैं, आपका डे टू डे फूड है, बाहर आप क्या, तो ये सारे पूरे जीवन शैली से जुड़ा हुआ प्रदूषण और उसका जलवायु परिवर्तन का है।
बिल्कुल।
तो अपने जो बिहेवियर है, हम सबसे अपील करेंगे कि कृपया करके आप अपना जो एनवायरमेंटल बिहेवियर है, जो भी प्लास्टिक यूज हो, आप कचरा फेंकते हैं, या आपका डे टू डे जो जीवन शैली है, उसको जितना प्राकृतिक रूप में कर सके, प्रकृति के नज़दीक रख सके, वही समाधान है।
बिल्कुल।
यही मैं सबको बोलना चाह रहा
बिल्कुल, बहुत सही बात कही आपने। और दर्शकों, जैसा कि हम जानते भी हैं कि अ, हम दूसरों से अपेक्षाएं करते हैं कि आ, आप सामने वाला वो बदलाव क्यों नहीं लेकर आ रहा है, तो हम इसे, इस बात को बिल्कुल ज़ाहिर तौर पर समझना चाहिए कि हमारे राष्ट्रपिता महात्मा गांधी ने भी कहा है कि be the change you want to see in the world. आप खुद से बदलाव की शुरुआत करें, हो सकता है कि सामने वाला भी आपको देखकर अपने रवैये में बदलाव लाए। तो ह्यूमन बिहेवियर का जो एक इम्पैक्ट है वो बहुत ज़्यादा है पोल्यूशन के ऊपर। तो हम सिर्फ गवर्नमेंट के भरोसे ना रहें कि सफाई अभियान नहीं है या कुछ नहीं है, हम अपने से खुद से इस शुरुआत, इस इनिशिएटिव को लें और ख़ुद ही इस बात को ठानें कि हमें इंडिविजुअल के तौर पर हमारा क्या कंट्रीब्यूशन है मदर नेचर के लिए। आपसे जानना चाहूँगी सर कि प्लास्टिक फ्री कोस्टल जोन्स बनाने में भी आपने कंट्रीब्यूशन किया है, तो ये भी एक बहुत बड़ा इशू है क्योंकि जनरली पर्यटक जो होते हैं, टूरिज़्म को लेकर अगर हम इस एक एंगल से देखें, ये एक एस्पेक्ट है कि लोग जाते हैं घूमने बीच साइड और वहाँ पर वो पिकनिक सॉर्ट ऑफ मनाते हैं और सारे जो प्लास्टिक गार्बेजेस हैं वही डंप करके चले आते हैं। तो इस चीज़ को लेकर, और ये तो एक एस्पेक्ट है, और क्या एस्पेक्ट है आप बताना चाहेंगे प्लास्टिक फ्री कोस्टल जोन्स को लेकर?
हूँ। आपको मैं बता दूं, जो विश्व पर्यावरण दिवस हर एक वर्ष मनाया जाता है, उस वक्त 2017-18 में जो उसका थीम था प्लास्टिक फ्री
जी।
अर्थ ऐसे था।
कोस्टल जोन्स, जी, अर्थ, ओके।
तो कैसे पूरे पृथ्वी को हम प्लास्टिक फ्री बना सकते हैं, और उसका एक विशेष पहलू था कि प्लास्टिक फ्री कोस्टल जोन्स, क्योंकि पूरे विश्व में जो प्लास्टिक का प्रदूषण हो रहा है उसका सबसे ज़्यादा प्रभाव समुद्र के जीवों पर पड़ रहा है।
हम्म, हम्म। बिल्कुल।
अभी एक रिसर्च के द्वारा पता चला है कि more than 360 million tons microplastics अभी समुद्र के अंदर में है। आप सोच सकते हैं इतना बड़ा प्लास्टिक का वहाँ रहना, वो जल के जीवों पर, मछलियों पर, पूरे फूड चेन पर कितना दुष्प्रभाव कर रहा है।
जी।
और भारतवर्ष का जो कोस्टल एरिया साढ़े सात हज़ार स्क्वायर किलोमीटर का है, और आप देखेंगे तो two point five million square kilometre इसका एक्सक्लूसिव इकोनॉमिक जोन है। और इतना बड़ा तटीय क्षेत्र रहते हुए तो यहाँ पर भी इसका प्रभाव पड़ रहा है। तो उस वक्त एक भारत सरकार पर्यावरण विभाग का तो उसका एक प्रोजेक्ट था जिसको हम लोगों ने किया था, जिसमें कि कोस्टल एरियाज में अवेयरनेस करना, वहाँ के स्कूल के बच्चों को लेकर, छात्रों को लेकर, और वहाँ के लोकल जो नागरिक हैं उनको लेकर के इन्वॉल्व करके पब्लिक पार्टिसिपेशन के साथ उनको अवेयरनेस करना और उनका इन्वॉल्वमेंट प्लास्टिक को कैसे वहाँ से हटा सकते हैं, कलेक्शन करके उसको कहीं रखना।
जी। हम्म, हम्म। जी।
ये एक अभियान पंद्रह दिन का चला था, पूरे देश भर में चला, पूरे विश्व में चला था, भारतवर्ष में।
जी, जी।
तो उसको हम लोगों ने किया था और उसका बहुत सकारात्मक प्रभाव लोगों के मन में भी थोड़ा जागरूकता हुआ कि हाँ, इसको हम लोग को बचाना चाहिए।
बचाना चाहिए। निश्चित तौर पर हमें इस सोच को अपने भीतर कहीं ना कहीं एक क्रांति के तौर पर, एक रेवोल्यूशन के तौर पर अपने अंदर इस बात को समझना होगा अपने मन मस्तिष्क में कि हमें हमारा इंडिविजुअल क्या कंट्रीब्यूशन रहता है, हम किस तरीके से पर्यावरण को लेकर खुद में एक जागरूकता पैदा करें और लोगों को भी इस बात से अवेयर कराएं कि किस तरीके से हमारा एक बहुत ही इंपॉर्टेंट रोल है एनवायरनमेंट को कंजर्व करने में। आपसे जानना चाहूँगी सर कि जलवायु परिवर्तन का मत्स्य पालन पर भी एक प्रभाव है और साथ ही साथ आपसे ये भी जानना चाहूँगी कि बहुत सारे ऐसे आ, मतलब रिसर्च है, पाथ ब्रेकिंग रिसर्च जो आपकी तरफ से किए गए हैं, इसको लेकर क्या कहना चाहेंगे इस विषय में?
ये जैसा मैंने कहा जलवायु परिवर्तन का प्रभाव तो पड़ ही रहा है और ये जो मत्स्य पालक है, मत्स्य पालन पर भी इसका प्रभाव पड़ रहा है, क्योंकि आप जिसके कारण टेम्परेचर में बदलाव हो रहा है, मुख्यतः अतिवृष्टि हो रही है, फिर फ्लडिंग हो रहा है, हम लोग देख रहे हैं बाढ़ की समस्या, ये सब जलवायु परिवर्तन के कारण हो रहा है।
बिल्कुल। हम्म, हम्म। बिल्कुल।
तो जैसा कि मैंने कहा जल मतलब मछली, और तो मछली के ऊपर प्रभाव पड़ रहा है। तो हम, मेरा एक प्रोजेक्ट रहा भारतीय कृषि अनुसंधान परिषद के एक बहुत मेगा प्रोजेक्ट का पार्ट था, तो उसी में हम लोगों ने कोस्टल एरियाज़ पे जो
जी।
जो साइक्लोन, सुपर साइक्लोन आते हैं, उस वक्त जो समुद्री जल जो अंतर देशीय जो मछली पालन हो रहा है उस पर आ जाते हैं। जब उसमें आते हैं तब वहाँ पे उसको, उसके ऊपर एडवर्स इम्पैक्ट होता है, क्योंकि वो खारा जल है और खारा जल जब इनलैंड वाटर में आएंगे जहाँ पर फ्रेश वाटर रहते हैं तो उस पर प्रभाव एडवर्स पड़ रहा है।
हम्म, हम्म। जी।
तो उसको बचाने के लिए हम लोगों ने एक बहुत बड़ा प्रोजेक्ट छः साल रिसर्च किया और वहाँ के किसानों को कैसे मदद हो सकती है उस रिसर्च प्रोजेक्ट से, उसका हम लोगों ने किसानों के स्तर पर जाके कार्य किया।
हम्म, हम्म। बिल्कुल।
उनके मत जो पौंड थे, उनके जो तालाब थे, वहाँ पर हम लोगों ने किया पूरा।
हम्म, हम्म।
और उसका जो बहुत सारे उसमें अव्यय थे, मैं अभी छोट कम समय में इतना बोलना संभव नहीं है। और उस पर एक पॉलिसी भी हम लोगों ने दिया, बंगाल सरकार को और भारत सरकार को दिया कि पूरे कोस्टल एरियाज में जो साइक्लोन का प्रभाव, जो खारा जल जो आ जाता है, उससे कैसे हम क्या स्ट्रेटेजी कर सकते हैं कि जिससे कि तटीय क्षेत्र में रहने वाले मत्स्य पालकों को उसका लाभ मिल सके।
जी बिल्कुल, बहुत ही उपयुक्त बात कही आपने। और बहुत सारी ऐसी बातें हैं दर्शकों जो हम आज के अपने विशेष मेहमान से जानेंगे। बहुत ही ज़रूरी है कि पर्यावरण के प्रति हम अपने आप को सचेत रखें, लेकिन उतना ही ज़्यादा ज़रूरी होता है कि हम खुद को अपने स्वास्थ्य के प्रति भी सचेत रखें। इसलिए हर रोज़ कार्यक्रम Bihar-Bihan में हम आपके लिए लेकर आते हैं एक हेल्थ सेगमेंट। तो चलिए नज़र डालते हैं क्या है आज के हेल्थ सेगमेंट में।
योग बिहान में आपका स्वागत है। आज हम एक विशेष अभ्यास की चर्चा करने जा रहे हैं जिसे हम केहुनी नमन कहते हैं। यह आपकी केहुनी के लिए है, एल्बो जॉइंट, और बहुत से रोगों में, बहुत सारे गठिया के रोगों में यह बहुत ही कष्ट पहुंचाता है। उन रोगों के लिए यह विशेष रूप से लाभदायक है। श्वास को सामान्य कर लें और फिर दोनों हाथों को आगे की ओर फैला लें। इस स्थिति में हाथों को अंत तक रखना है। धीरे-धीरे हथेलियां ऊपर की तरफ रहेंगी और धीरे-धीरे आप केहुनी से मोड़ेंगे हाथों को और कंधे की ओर ले जाएंगे। सारी उंगलियों को मिला करके कंधे पर सटावें।
और फिर धीरे धीरे फैलावें। इस क्रिया को आप दस बार दोहरावें। जिन्हें केहुनी में पहले से दिक्कत है वो कम से प्रारंभ कर सकते हैं, पहले पाँच बार करें, फिर इसे दस बार तक ले जाएं। केहुनी का अभ्यास आपको पूरे हाथ को लाभ पहुंचाता है, क्योंकि सारी मांसपेशियां इसमें एक्टिव होती हैं, क्रियाशील होती हैं, रक्त का संचार बढ़ता है और केहुनी का जोड़ आपका धीरे धीरे जिसमें जकड़न होती है वह दूर होता है। इस प्रकार यह आपको लाभ पहुंचाता है। इस अभ्यास को रोज़ करें, ध्यान रखें, पूरी एकाग्रता केहुनी पर होनी चाहिए और अगर इसे श्वास के साथ साथ जोड़ दें तो और भी लाभ मिलता है। हाथों को मोड़ते समय सांस को छोड़ें और फैलाते समय सांस को लें। इस प्रकार दोनों को मिला देने से आपका, आपकी एकाग्रता ही बढ़ेगी और आपका लाभ भी बढ़ेगा। आज के लिए इतना ही। नमस्कार।
चलिए तो करिए योग और रहिए निरोग। निश्चित तौर पर रोज़ाना जो हेल्थ सेगमेंट के माध्यम से हम आपको यही बात समझाने की कोशिश करते हैं कि अपने स्वास्थ्य को लेकर आप बिल्कुल सचेत रहिए और बहुत सारे ऐसे रास्ते हैं जिससे हम अपने आप को स्वस्थ रख सकते हैं। बहुत सारे ऐसे आसान उपाय हैं जिनमें योग सबसे प्रमुखता से सामने आता है। खैर, आगे बढ़ेंगे कार्यक्रम में और आपको बताना चाहेंगे कि हमारे बीच जो आज खास मेहमान मौजूद हैं जिनसे हमारी बातचीत लगातार विशेष चल रही है, आपको बताना चाहूँगी आप Dr Raman Kumar Trivedi, छात्र कल्याण विभाग से आप जुड़े हैं, निदेशक हैं आप बिहार पशु विज्ञान विश्वविद्यालय के। तो चलिए जो बातचीत का सिलसिला है उसी सिलसिले को हम आगे बढ़ाते हैं। सर, आपसे जानना चाहूँगी, लंबा एक दौर रहा है आपके अध्यापन का, इस दौरान आपने कई सारी किताबें भी लिखी हैं, तो जानना चाहूँगी किन किताबों का आप प्रमुखता से जिक्र करना चाहेंगे और किन इश्यूज़ को आप लेते हैं उन बुक्स में?
जब अपने अध्यापन के कार्य के समय या जो शोध कार्य किया तो हम लोगों को लगा कि जो शोध कार्य किया है उसको जनमानस तक पूरे विश्व में पहुंचना चाहिए। तो उसके, उससे रिलेटेड एक किताब हम लोगों ने निकाला और climate adaptive aquaculture strategies for Sundarbans ऐसे करके हमने निकाला था और पूरे कोस्टल जोन्स के लिए, और वो विश्व में बहुत सराहा गया और काफ़ी विश्व में वैज्ञानिकों ने और विभिन्न लोगों ने उसको डाउनलोड्स किया, काफ़ी हिट्स था। उसके अलावे जो कई बुक्स चैप्टर हम लोगों ने लिखे और और एक बोल सकते हैं जो मेरा कार्यक्षेत्र रहा उस पर एक मैनुअल, ट्रेनिंग मैनुअल फिर हम लोगों ने निकाला।
जी।
और किसानों के लिए लोकल लैंग्वेज में हम लोगों ने एक किताब निकाला। उसके अलावे जैसा मैंने कहा कई बुक चैप्टर्स लिखे जिसमें वेटलैंड मैनेजमेंट उसके ऊपर था। फिर जैसा मैंने कहा कि बिहेवियर एक, तो वो जो human element in environmental management, ये जो आस्पेक्ट है उस पर भी हम लोगों ने एक चैप्टर मैंने लिखा, एक किताब हुई थी।
जी।
तो इस तरह से बोल सकते हैं ये सभी जलवायु परिवर्तन और जो वेटलैंड मैनेजमेंट इसको लेकर के और छात्रों के लिए और किसानों के लिए उसमें लोकल लैंग्वेज में भी एक था और वेट जैसे जैसा मैंने कहा ट्रेनिंग मैनुअल भी लिखा।
जी। हम्म हम्म। जी। अच्छा, वेटलैंड मैनेजमेंट की बात आपने कही सर, तो आ, मैं आपसे जानना चाहूँगी कि आप बिहार राज्य वेटलैंड मैनेजमेंट अथॉरिटी में विशेषज्ञ के रूप में एक सदस्य भी हैं, इसके विषय में आपसे जानना चाहूँगी।
क्योंकि मेरा ये कार्यक्षेत्र रहा तो बिहार सरकार ने शायद मेरी उपयोगिता उसमें समझी, तो मुझे उस वेटलैंड मैनेजमेंट अथॉरिटी में एक विशेषज्ञ के रूप में मेरा वहाँ पर नॉमिनेशन हुआ।
हम्म हम्म। जी।
और जैसा कि हम जानते हैं पूरे आप पूर्वी भारत का क्षेत्र जो है ये मांस, बिल्स, बंगाल, बिहार, असम इसमें भरा हुआ है चारों तरफ।
हम्म हम्म। जी।
और ये जो मांस हैं, बिल्स है, ऑक्सबो लेक्स हम लोग बोलते हैं, तो ये जो वेटलैंड्स है उसको बचाने का प्रयास हो रहा है। उसी तरह बिहार सरकार ने भी इस पे बहुत कुछ किया है, तो उसी के तहत ये मैनेजमेंट अथॉरिटी बना और उसमें मुझे भी बहुत खुशी है जो विशेषज्ञ मैं उस पर पार्टिसिपेट करके और बिहार के जो वेटलैंड्स है उसको कैसे कंजर्व किया सके।
जी।
और जैसा कि इस वर्ष का वर्ल्ड एनवायरनमेंट डे का जो थीम है इकोलॉजिकल रिस्टोरेशन, तो उसमें जो वेटलैंड का रिस्टोरेशन फिर से उसको उपयोगी बनाना, जो नष्ट होते जा रहे हैं उसको फिर से उपयोगी बनाने के लिए क्या कुछ किया जा सकता है, उस पर बिहार सरकार ने बहुत कुछ अभी कार्य स्टार्ट किया है और उसका मैं पार्ट हूँ, हिस्सा हूँ, इसलिए मुझे इस पर बहुत खुशी है कि मैं भी कुछ बिहार में इस तरह से योगदान कर रहा हूँ।
हम्म हम्म। बिल्कुल।
सभी लोग को की ज़रूरत है उसमें योगदान करने के लिए, केवल एक आदमी दो आदमी से नहीं होगा, तो इसलिए एक कार्य है बस उसमें मैं कर रहा हूँ।
बिल्कुल, तो आपने योगदान की बात कही, कंट्रीब्यूशन की बात कही, आप लोगों से अपील भी कर रहे हैं कि वो भी एनवायरनमेंट कंजर्वेशन को लेकर जिससे जैसे जो बन पड़ता है वैसे ही वो अपना एक कंट्रीब्यूशन जो है एक ह्यूमैनिटी के नाते, इंसानियत के नाते वो कंट्रीब्यूशन दें। और बताना चाहूँगी दर्शकों को कि हमारे ख़ास मेहमान अगर आपसे ये अपील कर रहे हैं तो कहीं ना कहीं इन्होंने ख़ुद भी ऐसा कुछ कंट्रीब्यूशन किया है, कुछ इनका खुद भी ऐसा योगदान रहा है जिसकी वजह से, क्योंकि जैसा कि मैंने आपको कहा कि be the change you want to see in the world, और उसी से कोरिलेट करते हुए अपने ख़ास मेहमान से मैं जानना चाहूँगी, सर आपसे जानना चाहूँगी कि आपने अपने गांव में भी लगभग 86 एकर्स में मत्स्य पालन के ऊपर प्रोजेक्ट लगाया है और इसमें 20 लोग डायरेक्टली और 100 लोग इनडायरेक्टली इन्वॉल्व हैं, तो मैं चाहूँगी इसके विषय में आप हमारे दर्शकों को ज़रूर बताएं।
ज़रूर, मैं ये मुझे खुशी होगी इसके बारे में सभी को बताने के लिए, अपने दर्शकों को, कि यह क्योंकि हम जब पढ़ाई करते हैं एक क्षेत्र में और उसके बाद उसमें अध्यापन भी कर रहे हैं, उसमें शोध कर रहे हैं, तो कई बार प्रश्न उठते हैं कि आप तो ऐसे बोल रहे हैं, छात्र भी बोलते हैं कि, और छात्रों को बोलते हैं कुछ जाओ तुम अपने क्षेत्र में करो, तो सर आप क्यों नहीं उसको करके कुछ दिखाते हैं। तो मुझे लगा कि ऐसे कार्य करते समय कि क्यों ना मैं कुछ करके समाज के सामने कर सकता हूँ तो अच्छा है, उपयोगी होगा, समाज को भी एक मैसेज जाएगा।
जी। बिल्कुल।
तो मेरे गांव जहाँ है वो थोड़ा चौर लैंड, लो लाइंग लैंड है, पानी चार पाँच महीने लगे रहते थे। तो जैसे कहा कि बिहार में चौर लैंड और मन ये सब बहुत है, तो उसको क्या कुछ हम लोग इको बेस्ड मैनेजमेंट के आधार पर कुछ मत्स्य पालन भी वहाँ कर सके, जिससे कि वहाँ के लोगों को एक रोज़गार हो जाए और उसमें कुछ लोग डायरेक्टली और इनडायरेक्टली जुड़ सके।
जी।
तो उसी में हम लोगों ने विचार किया और मुझे खुशी आज दर्शकों को बताते हुए कि हमारे दो युवा मेरे ही छात्र और वो आ गया। आजकल जो पढ़ाई करते हैं सबको सरकारी नौकरी की रहती है, लेकिन उन्होंने कहा कि नहीं सर हम लोग भी इसमें अपना योगदान करना चाह रहे हैं। तो वो लोग मिल करके, मेरा तो केवल आइडिया था, लेकिन वास्तविकता में उन लोगों ने मिल करके हमारे गांव में एक लगता था असंभव सा कार्य कैसे होगा, गांव के लोग सब लोग आसपास भी लोग बोलते थे ये कैसे कर पाएंगे। और उस वक्त 2010 की बात होगी जब बिहार में इस तरह के प्रोजेक्ट्स थे ही नहीं, इतने बड़े प्रोजेक्ट।
जी।
तो उस वक्त हम लोगों ने शुरुआत की और दो युवा मिल करके इस पूरे प्रोजेक्ट को, और बिहार सरकार के मत्स्य के जो फिश डिपार्टमेंट फिशरीज है उनके भी कुछ अधिकारी, सब लोगों ने मिल करके, और सबको लगा कि नहीं एक प्रोजेक्ट को आगे बढ़ाना चाहिए। और वहाँ पर पूरे 86 एकड़ में हम लोगों ने तालाब खुदवाए, वहाँ पर हैचरी बनवाए, जो कि बंगाल से मछली आती थी। हैचरी भी जो मछली के बीज है वो बंगाल से आते थे, बहुत कम ऐसे क्वालिटी सीड अवेलेबल था। तो वहाँ पर हम लोगों ने हैचरी से के माध्यम से सीड का पैदावार किया, मछली के जीरा, और वहाँ के क्षेत्र में ही नहीं पूरे बिहार में उसको देने का कार्य किया। और फिर वहाँ से ठीक है उसका जो आमदनी होना और उत्पादन बढ़ना तो है ही, लेकिन 20 लोग डायरेक्टली और करीब 100 लोग, क्योंकि वहाँ से डेली आते हैं, करीब 20-25 लोग आएंगे वेंडर्स, वो मछली ले जाएंगे बेचने के लिए लोकल, फिर कोई आएंगे कभी-कभी जाल चलाने के लिए विशेष लोग को लाया जाता है, फिर ऐसे करके 100 लोग मैंने देखा है उसे इनडायरेक्टली, और उनके जो आर्थिक स्थिति है उसमें भी सुधार आया है।
इनडायरेक्टली इन्वॉल्व। जी। जी। बिल्कुल, जाहिर सी बात है।
और इसमें मैं एक चीज़ और बता दूं, ये प्रोजेक्ट आने के बाद पूरे बिहार में और उस क्षेत्र में भी बहुत सारे युवा आगे आए हैं कि नहीं हम लोग भी कर सकते हैं।
जी। बिल्कुल।
और पूरे बिहार में आज मत्स्य पालन में जो एक क्रांति आई है, और बिहार सरकार का तो पॉलिसी का योगदान है ही, लेकिन कुछ ऐसे प्रोजेक्ट जो आए हैं उसको देख के दूसरे को प्रेरणा मिली। इसलिए मैं सबको बोलूँगा ये मत्स्यिकी का क्षेत्र एक ऐसा है जिसमें आप सब आइए, बहुत संभावनाएं हैं और ट्रेडिशनल कृषि से जो आमदनी होगी और इससे इन दोनों को मिला करके आर्थिक स्थिति में सुधार होगा, दूसरे को रोजगार मिलेगा और नौकरी ना छोड़ के अपना स्वरोजगार कर
प्रेरणा मिलती है। जी बिल्कुल बिल्कुल। आपसे जानना चाहूँगी कि कृषि शिक्षा से आप बहुत दिनों से जुड़े रहे हैं, तो जो छात्र इस और अगर वो इच्छुक हैं तो वर्तमान स्थिति कृषि शिक्षा की और आने वाले दिनों में स्कोप्स क्या बताना चाहेंगे आप स्टूडेंट्स को?
सकते। कृषि शिक्षा पूरे भारतवर्ष में एक बोल सकते हैं काफ़ी बदलाव आया है पहले और आज के समय में। पहले जैसे ट्रेडिशनल कृषि के ऊपर ज़्यादा ध्यान था, आजकल बोल सकते हैं कि ज़्यादातर जो नए नए प्रयोग हो रहे हैं उसको कृषि में लाया जा रहा है। और <clears throat> पूरे भारतवर्ष में चौहत्तर कृषि विश्वविद्यालय है और उसमें हज़ारों छात्र पढ़ते हैं। लेकिन जो अभी नई शिक्षा नीति आई है, जो राष्ट्रीय शिक्षा नीति, उसके तहत अभी कृषि शिक्षा में भी बदलाव आ रहा है और उस कृषि शिक्षा में नए आयाम को जोड़ा गया है, जिससे कि जैसे कि आप केवल आपको कृषि के बारे में नहीं पढ़ना है, उससे जुड़े और दूसरे चीज़ हैं उसको भी पढ़ना होगा और उसमें ज़्यादातर स्किल डेवलपमेंट इसके ऊपर भी ध्यान है।
जी।
तो जैसा कि मैंने पहले भी कहा, कृषि ये प्रोफेशनल कोर्स है। प्रोफेशनल कोर्स करने के बाद छात्रों को स्वरोजगार का भी बहुत सारा अवसर मिलता है और अपने से कृषि कर सकते हैं या कृषि के आधारित उद्योग लगा सकते हैं और लगा रहे हैं।
अवसर मिलता है, बिल्कुल।
आजकल बहुत सारे लोगों का झुकाव केवल कृषि छात्रों का ही नहीं, दूसरे क्षेत्रों का भी हो रहा है और कृषि छात्र भी जा रहे हैं। अपना ओन आप फूल का व्यवसाय है या उससे जुड़े बहुत सारे और जो है उसको कर रहे हैं। आजकल दुग्ध उत्पादन में जैसे फिर मिल्क प्रोसेसिंग है, प्रोडक्ट्स बनाना, गौ पालन है उसके ऊपर, तो ऐसे बहुत सारे अवयव को उसमें जोड़ करके कृषि की व्यापकता को लेते हुए कृषि शिक्षा में जो बदलाव हो रहा है और विशेष करके क्योंकि मैं animal and fishery science university से हूँ, तो एनिमल जो यूनिवर्सिटी है जिसमें डेयरी की पढ़ाई, वेटनरी की कोर्स और फिशरीज, तो इस पर आजकल ज़्यादा जोर हो रहा है, पूरे भारतवर्ष में हो रहा है।
जी। हम्म हम्म। जी।
बिहार भी क्योंकि पहले एक ही कृषि विश्वविद्यालय होता था, आज तीन इस तरह के विश्वविद्यालय बिहार में हो गए हैं और अलग से ये एक बिहार पशु विज्ञान विश्वविद्यालय बनाया गया, जिसमें तीन कोर्स की पढ़ाई हो रही है।
हम्म।
और मैं युवाओं से जो अभी इंटरमीडिएट कर रहे हैं, चाहे और टेंथ में हैं, उनको भी बोलना चाहूँगा कि इस ओर आप आइए, इसमें बहुत सारी संभावनाएं हैं। मैं भी उसका छात्र रहा हूँ और जो छात्र हैं और उनको मैं देखता हूँ, तो चाहे आप प्राइवेट सेक्टर में जाइए, अपना इंटरप्राइजेज बनाइए, या आप अनुसंधान में जाइए, बाहर विदेश में जाइए, तो बहुत सारी संभावनाएं हैं, तो वहाँ आ सकते हैं।
जी। अच्छा सर, आपसे जानना चाहूँगी कि आप वर्तमान में बिहार पशु विज्ञान विश्वविद्यालय में बतौर निदेशक छात्र कल्याण के पद पे तैनात हैं। आपको बताना जानना चाहूँगी आपसे कि एकेडमिक सेल और स्टूडेंट वेलफेयर दोनों दोनों संयुक्त रूप से ही आप देखते हैं, तो एक स्टूडेंट, एक छात्र के जीवन में एक all round development apart from academics कितना ज़्यादा महत्व रखता है और कैसे आप मैनेज करते हैं इन सारी चीज़ों को, कैसे अपने स्टूडेंट्स को आप उनकी पर्सनालिटी को एनहांस करने के लिए क्या कुछ करते हैं?
हाँ, मैं अपने पहले के यहाँ आने से पहले मैं एकेडमिक सेल का भी इंचार्ज रहा।
जी।
बाद में यहाँ पर जब निदेशक छात्र कल्याण होके आया, क्योंकि छात्रों में जो उनका मूल जो रहता है कि हमारे जो पढ़ाई हो, परीक्षा हो और परिणाम, ये तीन चीज़ जो है ये समय पर होना चाहिए और क्वालिटेटिव होना चाहिए।
हम्म। हम्म। जी।
छात्रों की भी आशाएं रहती है। और ये जो पूरा विश्वविद्यालय शिक्षा परिवार की एक परिकल्पना लेके हम लोग चलते हैं, जब जिसमें छात्र हैं, शिक्षक हैं, अधिकारी हैं, और ये सब एक परिवार के अंग हैं, शिक्षा परिवार के अंग हैं जब, तो उनके सभी अब जो बोल सकते हैं पर्सनालिटी का सभी आस्पेक्ट का ध्यान रखना पड़ता है। तो केवल शिक्षा ही नहीं, केवल क्लास रूम की शिक्षा ही नहीं, उसके बाहर जो एक शिक्षा है, तो उसमें जैसे एक्स्ट्रा करिकुलर एक्टिविटीज़ है, स्पोर्ट्स आते हैं, डिफरेंट काइंड्स ऑफ स्पोर्ट्स है, फील्ड इवेंट्स है, ट्रैक इवेंट्स है, ऐसे हैं। फिर उसी तरह से आप एक्स्ट्रा करिकुलर में कल्चरल लिटरेरी एक्टिविटीज़ है, उसमें आर्ट है, उसके बाद कल्चर है, लिटरेसी है। तो इसके ऊपर जब मैं आया तो मैं सभी के साथ हमारे माननीय कुलपति जी के, के भी उनका जो विजन प्लान और उसके बाद डिस्कस करके हम लोगों ने बहुत तरह के कार्यक्रम को करवाया और छात्रों को उसमें इंगेज करना।
जी।
फिर एनएसएस है, एनसीसी है, उसमें भी छात्रों को उनकी भागीदारी करना। तो मैं तो ये मानता हूँ छात्रों का संपूर्ण विकास, युवा का संपूर्ण विकास केवल क्लासरूम टीचिंग से नहीं हो सकता। और आने वाले दिनों में जो जीवन के चैलेंजेज आते हैं, जो जीवन में उनको फेस करने पड़ते हैं, उनको कैसे फेस करना है वो केवल क्लासरूम टीचिंग से नहीं हो सकता, क्योंकि वो चार साल हमारे कैंपस में रहते हैं। कैसे इस कैंपस को हम अट्रैक्टिव बना सके, उनके छात्र जीवन को हम एक बोल सकते हैं, उनको लगे कि हम एक वहाँ पर रह रहे हैं तो एक थोड़ा वाइब्रेंट हो सके उनको, तो उसके लिए जो भी प्रयास करना है, जैसे मैंने कहा हम लोगों ने बहुत सारे लिटरेरी, कल्चरल इवेंट्स, आर्ट्स के इवेंट्स, इवन योगा का जो मैं बता रहा हूँ उसके भी क्लासेज हम लोगों ने चलाए, छात्र उसका पार्टिसिपेट।
जी।
एनएसएस के तहत हम लोगों ने बहुत सारे कैंपेन किए हैं और छात्रों को इन्वॉल्व किया, जिससे उनको जैसे पर्यावरण के ऊपर बहुत सारे कार्यक्रम कराए। अब सफाई करना, अपने जल जहाँ उनके टंकी हैं उसके हॉस्टल में, कॉलेज में, उसको उसकी सफाई होनी चाहिए, नाला है, घास है, तो छात्र खुद अपने से कर रहे हैं और पार्टिसिपेशन हो।
जी।
और दूसरा है कलेक्टिव पार्टिसिपेशन जो जब होता है तो उनको भी लगता है कि हम इस परिवार के अंग हैं और फिर एक स्वस्थ वातावरण में पूरे विश्वविद्यालय चलता है। और इस ओर हमने विशेष प्रयास किया। फिर स्पोर्ट्स में हमने स्पोर्ट्स इवेंट्स कराए, इंटर कॉलेज कराए, उनमें डिफरेंट बैचेज के बीच में कराया। उसमें बहुत सारे हैं, डिबेट कंपटीशन है, आर्ट है, पेंटिंग है, सिंगिंग है, डांसिंग है। फिर हमारे विश्वविद्यालय के छात्र, हमारे जो विश्वविद्यालय उनके छात्र जो राष्ट्रीय स्तर पर प्रतियोगिताएं हैं वहाँ भी जाके पार्टिसिपेट किए, कुछ उसमें पुरस्कार भी लेकर आए छात्र। तो एक वाइब्रेंट स्टूडेंट्स लाइफ और जिसको बोल सकते हैं अट्रैक्टिव भी, उसका पूरा परिकल्पना लेकर के हम लोगों ने पूरे छात्र कल्याण मतलब केवल पढ़ाई नहीं, इस सभी चीज़ को लेकर के हम लोगों ने कार्य किया और उसमें बहुत अच्छा कार्य हो रहा है और सभी जगह होना चाहिए ऐसा ऐसा मानता हूँ।
जी। जी। अच्छा, आपसे जानना चाहूँगी सर, इतना लंबा अनुभव रहा है आपका, आप एक स्टूडेंट थे, फिर आप इस अ, अध्यापन के क्षेत्र में आए, आज आप एक बहुत ही ज़िम्मेदार अ, पद पर भी आसीन हैं, जहाँ आप जब अपने ऑफिस में बैठते हैं तो बहुत सारी ऐसी मेमोरीज़ हैं जो फ्लैशबैक में चलती होंगी आपके मन मस्तिष्क में, बहुत लंबा अनुभव रहा है। कोई ऐसा रोचक वाकया जो आप शेयर करना चाहें हमारे दर्शकों के बीच, क्योंकि कुछ-कुछ ऐसे इंसिडेंट्स होते हैं सबके जीवन में जो बहुत ही ज़्यादा रोमांचित कर जाते हैं याद करने पर। कौन सा ऐसा वाकया है जो आप हमारे दर्शकों से साझा करेंगे?
दो दो तीन कई चीज़ें हैं, लेकिन मैं एक दो वाक़या का मैं ज़िक्र करूंगा यहाँ आपके सामने। तो मैं जब छात्र था, क्योंकि जैसा मैंने कहा कि मत्स्यिकी में पढ़ाई किया, तो समुद्र में भी जाना पड़ता था हम लोगों को, स्पेशली जब जो मत्स्यिकी का पार्ट है फिशिंग जो हम लोग बोलते हैं, तो मेरे मेरा जो रूममेट थे तो उनका रिसर्च वही था।
जी।
तो रात्रि का जो फिशिंग होता है, हम लोग बोलते हैं नाइट फिशिंग में लॉन्ग लाइन, तो एक संध्या के समय मैं बोट से हम लोग का जो था उसमें मैं वो और एक और कोई एक दो लोग मिलके गए। और जब समुद्र में गए तो रात्रि में एक अचानक तूफान आया जिसकी पहले जानकारी नहीं थी, और हम लोग को ऐसी परिस्थिति हो गई, लगा कि अब तो बचेंगे नहीं, पूरा पानी हमारे जो छो, छोटा तो नहीं, जो जहाज़ होना चाहिए, जो था रिसर्च वेसल बोल सकते हैं हम लोग, तो उस पर पानी आने लगा, एकदम उल्टा पुल्टा होने लगा और ऑलमोस्ट हम लोग फेंट हो गए, ऐसा हुआ।
जी।
और मुझे तो होश ही नहीं था क्या होगा और हम लोग को लगा अब शायद बचेंगे नहीं। और उस वक्त और किसी से कोई कनेक्शन नहीं हो सकता उस वक्त, एटीज़ की बात है। लेकिन ईश्वर का विधान है और सब सब नींद लग गई उसी में या क्या हुआ पता नहीं। सवेरे जब जागा तो देखा कि वहाँ जो पोर्ट है वहाँ पर अपना बोट है जो लगा हुआ है। तो अचानक देखा कि अरे बच गए, तूफान ख़त्म हो गया था। तो आज भी मेरे सिरहन जैसा हो जाता है सिहरन शरीर में कि इतना बड़ा एक नए जीवन समझिए मिला उस वक्त।
बिल्कुल।
और एक दूसरा बहुत बोल सकते हैं, हमारे गांव में माननीय महामहिम उस वक्त राज्यपाल थे, जो आज हमारे महामहिम राष्ट्रपति भी है, रामनाथ कोविंद जी का आगमन होना था हमारे प्रोजेक्ट साइट पे। तो एक बड़ा ये था अंदर से कि इतने बड़े अधिकारी, इतने बड़ा व्यक्तित्व आ रहे हैं तो कैसे होगा। और पूरा लगता था कि, और उस वक्त अचानक रात्रि में कुछ बारिश और ऐसा कुछ हुआ जो हम लोग का आयोजन था, लग रहा था क्या होगा नहीं होगा। लेकिन फिर सवेरे जब समय हुआ तो मैं देखा कि अचानक सब चीज़ एकदम ठीक सा हो गया और वो आए और पूरा कार्यक्रम एक व्यवस्थित तरीके से हुआ। और वो जब एक मन में आता है कि इतना बड़े जीवन में जब आप कुछ करते हैं तो जो परिस्थितियां बनती है, फिर आपके अपने ऊपर विश्वास अगर है, मैं सबको बोल रहा हूँ कि आप विश्वास अपने कार्य पर, अपने ऊपर और ईश्वर पर भरोसा रखने से आप अगर सही दिशा में कार्य कर रहे हैं तो आपको सफलता ज़रूर मिलती है।
बिल्कुल।
कभी देर होता है, कभी लगता है हम लोग भी बीच में ये हो जाते हैं कि नहीं क्या होगा क्या होगा, लेकिन पूरा धैर्य धारण करने से फिर आगे सब ठीक हो जाता है।
जी।
तो उतार चढ़ाव तो है ही। वैसे तो <clears throat> मेरे परिवार और जो मेरे पिताजी अभी भी 92 इयर्स ओल्ड हैं, गांव में रहते हैं, तो उनका भी बीच में इतना रहते हुए अकेले रहते हैं तो उनके जीवन में भी बहुत सारे, तो मुझे उनके साथ इंटरेक्ट करते हुए बहुत सारे चीज़ सीखने को मिला कि कैसे जीवन में धैर्य धारण करते हुए आगे बढ़ सकते हैं। तो ये पूरे जीवन का जो पहलू है, विभिन्न पहलू, उसको देखते हुए मैं तो बोलूँगा सबको कि आप सही दिशा में जो सही होना चाहिए, जो हमारे शास्त्रों ने, हमारे इसमें लिखा है उसके अनुसार जीवन शैली को रखना।
जी।
और जैसा मैंने पहले भी कहा कि पर्यावरण और प्राकृतिक रूप में रहते हुए और अपने समाज के बीच में रहते हुए, अपने जीवन शैली को ठीक रखते हुए और सत्यनिष्ठ आचरण करते हुए मैं बोलूँगा। और ज़रूर आज क्योंकि कल पंद्रह अगस्त है तो मैं तो ये कहना चाहूँगा कि देश एक जो है उसका वो सबसे बड़ा है, हम सबसे इंडिविजुअल से बड़ा है। तो राष्ट्र के प्रति एक जो अपना जो हमारा कंट्रीब्यूशन होना चाहिए उसको भी आगे रखना। केवल हम अपना कैरियर, अपनी पढ़ाई, अपना रोज़गार, नौकरी, इसके अलग भी जीवन है, समाज है, हाँ, तो उसको भी ध्यान देना चाहिए।
बीइंग अ सिटीजन हमारे क्या कर्तव्य हैं? जी।
तो कल क्योंकि आज पचहत्तरवां स्वतंत्रता दिवस समारोह होगा और पूरा एक वर्ष समारोह चल रहा है, तो मैं सबको यही बोलूँगा कि आप सब लोग मिलके, हम सब मिलके भारतवर्ष को, इस देश को महान बनाने के लिए फिर से विश्वगुरु हम कैसे बना सके, इसके ऊपर जो हमारा योगदान हो सकता है इस पर हम लोग सब लोग करें। और देश में कोई भी संकट आए उसको मिल करके अपने सभी विभेद और इसको भूल करके उसको आगे मिल करके उसका समाधान ढूंढें और मिल करके देश को आगे बढ़ाएं।
जी। जी, चूँकि वक्त हो चला है, थोड़ी सी वक्त की कमी है हमारे पास सर। चलते चलते आप देश के भविष्य को, क्योंकि कल स्वतंत्रता दिवस हम मनाएंगे और इस दिवस में महत्वपूर्ण योगदान बहुत सारे ऐसे विशेष लोगों का रहा है जिनकी वजह से हम कल का दिन मना रहे हैं, हम स्वतंत्र भारत में रह रहे हैं। देश के भविष्य उज्जवल हों तो देश के भविष्य यानी कि छात्रों को क्या संदेश देना चाहेंगे चंद शब्दों में?
<clears throat> मैं सभी छात्र और युवाओं से यही बोलना चाहूँगा कि क्योंकि कैरियर सबके सामने रहता ही है और रहना भी चाहिए अपने एकेडमिक लाइफ पर, लेकिन उसके साथ साथ जो हमारे देश में जो हमारे स्वतंत्रता सेनानियों ने बलिदान दिया, ये स्वतंत्रता इतनी आसानी से नहीं मिली है और इतने लोगों का बलिदान हुआ हमारे पूर्वजों का, और बहुत कष्ट से आया है और हजारों साल का ये जो हमारा देश का गौरवमय इतिहास रहा है, उसको सबको जानना चाहिए। हमारा जो सनातन गौरवशाली परंपरा और इतिहास, उसको जानते हुए स्वतंत्रता के आंदोलन में जो लोगों ने योगदान किया, जिन्होंने अपना सर्वोच्च दे दिया, प्राणों की बलि दे दी, ऐसे चाहे महिलाएं हों, पुरुष हो, सभी वर्ग के लोग, और कोई भेदभाव नहीं, जाति का, कोई संप्रदाय का, इस सभी भेद को भाव को भूलते हुए लोगों ने कार्य किया।
बिल्कुल।
तो आज उस चीज़ को फिर से याद करते हुए, युवाओं को इस चीज़ को अपने गौरवशाली इतिहास को याद करते हुए, स्वतंत्रता सेनानियों को याद करते हुए सभी भेद को भूल जाना है, जाति पंथ संप्रदाय से अलग उठ करके सबको एक सूत्र में बांधते हुए कैसे देश को उच्चतर शिखर पर ले जा सके, हम क्या कंट्रीब्यूट कर सकते हैं, उस पर ज़्यादा ध्यान देते हुए हमारे ड्यूटीज़ क्या हो सकते हैं, इस पर मैं सभी युवाओं से, छात्रों से अपील करूंगा कि अपने कैरियर के अलावे इस जो जो मैंने कहा कि स्वतंत्रता को अक्षुण्ण बनाते हुए देश को एक गौरवशाली शिखर पर ले जाते हुए फिर से विश्वगुरु स्थान दिलाने के लिए अपना योगदान करें और इसमें जितना भी हो सके आगे आएँ। और हम लोग जैसे लोग जहाँ भी अवेलेबल हैं, कोई मार्गदर्शन या कोई सलाह लेना है, हम लोग भी अवेलेबल हैं।
बिल्कुल।
तो यही मैं सबसे अपील करना चाहूँगा।
चलिए सर, आप हमारे कार्यक्रम में आए और आपने इतनी सारी विशेष बातें हमारे साथ की, बहुत बहुत शुक्रिया करना चाहेंगे, दिल से आपका आभार हमारे कार्यक्रम में आने के लिए।
धन्यवाद।
तो दर्शकों, ये थे हमारे आज के विशेष मेहमान Dr Raman Kumar Trivedi, निदेशक छात्र कल्याण, बिहार पशु विज्ञान विश्वविद्यालय, जिनसे हमने इतनी सारी विशेष बातें की, कई सारी ऐसी जानकारियां जो हमारे जानने योग्य बहुत ज़्यादा ज़रूरी हैं, बहुत सारी ऐसी अवेयरनेस की बातें जो हर एक शख्स के लिए जानना उतना ही ज़रूरी है और उसे फॉलो करना भी ज़रूरी है। ये तमाम बातें हमने आपसे साझा की। तो कैसा लगा आपको हमारा आज का ये कार्यक्रम, ये हम आपसे जानेंगे और इसके लिए आपको नोट करना होगा हमारा पता। तो फटाफट उठाइए कॉपी और कलम और नोट कर लीजिए हमारा पता। हमारा पता है निदेशक डीडी बिहार, दूरदर्शन केंद्र पटना, फ्रेजर रोड पटना आठ शून्य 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 एक। हमारा ईमेल एड्रेस है director D D K Patna at Gmail dot com.